हेलो स्टूदेंट्स, वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल क्रिस्पर बाइलाजी, माई नेम इस सर्वगे और आई रेली होप ड़ियू आप बच्चों जो आज की वीडियो है वो मैंने इसलिए बनाई है क्योंकि रिसेंटली सी बीसी ने जो है वो अपना स्लेबस चेंज कि अब क्यों चेंज किया उसका परपस क्या है क्योंकि आप देख रहे हो कि काफी टाइम से लॉगडाउन चल रहा है तो आपकी जो स्टूडीज है वो भी आपकी एफेक्ट हो रही है न तो उसी चीज़ों को ओवरकम करने के लिए थोड़ी बहुत जो सी बीएसी ने अपने स्लेबस में मौडिफिकेशन की है ताकि जो भी लॉस है उसके साथ थोड़ा बहुत कोप अप किया जाए अब टू एन एक्स्टेंक्ट कोप अप कर लिया जाए ठीक है तो उसमें हम देखेंगे कि कौन कौन से सब्जेक्ट में किस किस तरीके से चेंजिस लाई हैं तो कॉं मौडल्स हैं थॉम्सन मौडल और उसकी लिमिटेशन रदर्फर मौडल और उसकी लिमिटेशन वो सारी की सारी जो हैं वो यूनिट 2 में एड़ कर दी गई है इसके अलावा बचो जो टॉपिक हैं सिग्निफिकेंस आफ क्लासिफिकेशन और जो ब्रीफ हिस्ट्रिया प्रि इसके अलावा प्रैक्टिकल्स में भी चेंजिस लाएं उन्होंने तो आप अपनी स्क्रीन में देख सकते हो कि कौन-कौन से प्रैक्टिकल में कौन-कौन किस-किस तरीके की चेंजिस आई हुए हैं अब नेक्स हम बात करेंगे क्लास 11 की बायलाजी की तो बच्चो इसके अलावा उन्होंने क्या किया बच्चो कि जो नंबर अफ लक्चर्स जो एक लक्चर को मिलते हैं चैप्टर कंप्लीट करने के लिए उसको उन्होंने रिड्यूस कर दिया जैसे आप देख सकते हो कि जो यूनिट 1,2 और 3 हैं उनके जो पिरेट्स थे वो 23,23 और 34 थे जो प्रिवेसली मिलते थे कंप्लीट करने के लिए उसी को उन्होंने रिड्यूस करके बच्चो 27,27 और 26 कर दिया इसके अलावा बच्चो आप देखो कि जो चैप्टर 6 है उन्हों में उसमें उन्होंने एक नया टॉपिक अड़ कर दिया जो कि पहले नहीं था अब उसको दोबार अड़ कर दिया उन्होंने चैप्टर 6 में इसके लावा प्रैक्टिकल्स में काफी सारे प्रैक्टिकल्स में चेंजिस आई हैं तो वो प्रैक्टिकल्स की चेंजिस आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन में नेक्स चलते हैं बचो फिजिक्स और मैट्स में तो क्लास 12 की chemistry में आये हुए है देखो बचो पिछले air में solid state जो था वो chemistry से हट गया था बट अब दोबारा solid state को उनों ने add कर दिया as unit 1 ठीक है अब जिसकी वज़ा से जो sequence है बाकी के syllabus की वो भी क्या होगी है change इसके लावा जो बचो unit 7 था p block elements उसमें जो group 15 elements है उनको add कर दिया गया ठीक है और इसके अलावा उनके जो number और periods है वो भी जो है वो change कर दिया पहले जो 14 lecture लग रहे थे अब वो 12 लग रहे है इसके अलावा बचो जो number of periods है for unit 10, 11, 12, 13 और 15 उनको भी change करके 12 को 10 में कर दिया, 12 को 10 में कर दिया, 14 वाले को भी 10 में कर दिया 12 को 10 में कर दिया और 6 lectures को दुबारा उन्होंने 6 को 8 में convert कर दिया ठीक है तो आप यहाँ पर देखो कि नोंने किया कि number of lectures को reduce कर दिया जिससे क्या होगा teachers को कम time में आपको जो syllabus है वो उन्होंने खतम करना क्यूंकि obvious ही बात है time ही बहुत कम बचा हुआ इसके लावा बचो जो unit 13 का name है organic compound containing nitrogen उसको इन्होंने change कर गे अब amines में convert कर दिया ठीक है इसके लावा बचो दो topics cyanide, isocyanide ये एक खुशखबरी की बात है कि cyanide और isocyanide ये दो topics जो है वो unit 13 जो है हमारी amines उसमें से इन्होंने delete कर दिया अब आगे बचो topic जो था classification, natural, synthetic और method of polymerization उसको इन्होंने unit 15 में add कर दिया unit 15 जो polymers है उनमें ये topic जो है वो add हो चुके की बात करें तो बचो उसमें एक topic है binomial probability distribution उसको इन्होंने unit 6 जो probability है हमारी वहाँ पे उन्होंने add कर दिया इसके लावा class 12th biology की बात करें तो इसमें कोई जादा बड़ा change नहीं आया सिर्फ एक topic जो है sacred grooves ठीक है वो इन्होंने chapter 15 में add कर दिया इसके लावा practicals में biology के कोई भी change नहीं है और physics जो है उसका syllabus as it is है 12th में physics के syllabus में कोई भी change नहीं है ठीक है तो बचो इतनी changes जो है वो अभी तक आये हूँ है इसके लावा कोई और changes नहीं है thank you I hope आपको वीडियो जो है वो पसंद आई अगर पसंद आई है तो इसको like करो subscribe क करो और follow करते रहो जितनी भी videos आएगी thank you thanks a lot